नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। मणिपुर में अब पहली बार एंटी ड्रोन मशीन गन का होगा इस्तेमाल। यह फैसला 1 से 3 सितंबर के बीच राज्य में दो ड्रोन हमलों के बाद लिया गया। उत्तराखंड में हुआ लैंडस्लाइड, बद्रीनाथ हाईवे किया गया बंद, तो वहीं राजस्थान में बारिश से 13 साल का रिकॉर्ड टूटा, आज भी 18 राज्यों में अलर्ट जारी। कोलकाता रेप मर्डर केस में पूर्व प्रिंसिपल के छह ठिकानों पर हुई छापेमारी, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने की कार्रवाई, सीबीआई जांच के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से याचिका खारिज। मुंबई में चौदह मंजिला इमारत कमला मिल्स कंपाउंड के टाइम्स टावर में लगी भीषण आग, चार घंटे मशक्कत के बाद पाया गया लपटों पे काबू। गृह मंत्री अमित शाह जाएंगे दो दिन के जम्मू कश्मीर दौरे पर, आज जम्मू में जारी करेंगे भाजपा का घोषणा पत्र, साथ ही घाटी का कर सकते हैं दौरा। राजस्थान में हुआ बड़ा फेरबदल, 108 आईएएस अफसरों के हुए तबादले, साथ ही 12 जिलों के नए डीएम बदले गए। कर्नाटक की पूर्व बीजेपी सरकार पर कोविड फंड घोटाले का लगा आरोप, कांग्रेस का दावा 1000 करोड़ रुपए की हुई हेराफेरी, कई फाइलें भी हुई गायब। बात करें शेयर बाजार की तो सेंसेक्स में 1000 अंक से ज्यादा की गिरावट, तो वहीं निफ्टी भी एक प्रतिशत से ज्यादा गिरा, सरकारी बैंक के शेयर सबसे ज्यादा टूटे। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। भाजपा द्वारा राज्य की 90 विधानसभा सीटों में से सड़सठ पर उम्मीदवारों की घोषणा के बाद भले ही टिकट से वंचित नेताओं और उनके समर्थकों ने बगावत अपना ली हो, लेकिन पार्टी ने सर्वे में जीतने वाले उम्मीदवारों पर दाव खेला है। दरअसल भाजपा ने जिन पांच पूर्व मंत्रियों को टिकट दिए हैं वह पार्टी के सर्वे में सबसे भारी दावेदारों में आगे हैं। आपको बता दें कि बीजेपी ने टिकटों के आवंटन में केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत की पसंद का ख्याल तो रखा, लेकिन साथ ही उनके विरोधियों को भी चुनावी रण में उतारकर यह संदेश देने की कोशिश की है। वहीं पार्टी के लिए उम्मीदवारों की जीत इकलौता आधार है। बता दें, इस बार सर्वे में आगे रहने वाले नेताओं के बेटे बेटियां और पार्टी बदलकर आए नेताओं को भी टिकट देने से परहेज नहीं किया गया। दरअसल आपको ये भी बता दें कि बीजेपी नेतृत्व ने 10 साल से चल रही सरकार के प्रति एंटी इनकम्बेंसी सत्ता विरोधी लहर की आशंका को देखते हुए 40 सीटों पर बदलाव किया है, जिसमें 25 सीटों पर नए चेहरे उतारे हैं। टिकट बंटवारे में भाजपा संगठन का जोर चला है, जिसमें आरएसएस की भूमिका अहम रही है।
वहीं हरियाणा के टोहाना की राजनीति में देवेंद्र सिंह बबली और सुभाष बराला लंबे समय से एक दूसरे के दूर विरोधी माने जाते रहे हैं। बता दें, कई सार्वजनिक मंचों पर देवेंद्र बबली ने सुभाष बराला पर कटाक्ष भी किए हैं, लेकिन वहीं अब भाजपा के उम्मीदवार बनाए जाने के बाद शुक्रवार को पूर्व पंचायत मंत्री देवेंद्र सिंह बबली राज्यसभा सांसद सुभाष बराला के आवास पर पहुंचे, जहां दोनों नेताओं के बीच बंद कमरे में मुलाकात हुई, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में हलचल मच गई है। बता दें, सूत्रों के अनुसार देवेंद्र सिंह बबली इस मुलाकात के दौरान सुभाष से समर्थन मांगने गए थे। ये मुलाकात इसलिए भी खास मानी जा रही है क्योंकि कई सार्वजनिक मंचों पर देवेंद्र बबली ने सुभाष बराला पर कटाक्ष किए हैं। वहीं सियासी गलियारों में यह चर्चा है कि सुभाष बराला की सहमति के बिना ही देवेंद्र सिंह बबली को टोहाना से भाजपा का उम्मीदवार बनाया गया है। इस कारण भाजपा के अंदर ही भीतरघात की आशंका जताई जा रही है। अब सभी की नजरें इस बात पर टिकी हैं कि क्या सुभाष बराला देवेंद्र बबली का समर्थन करेंगे या टोहाना में भाजपा की अंदरूनी खींचतान और गहराएगी। अगली खबर faridabad से है, जहां भाजपा प्रत्याशी मूलचंद शर्मा ने आज नामांकन पत्र दाखिल किया। दरअसल मूलचंद शर्मा भाजपा सरकार में उद्योग मंत्री हैं। पार्टी ने उन्हें बल्लभगढ़ से लगातार तीसरी बार प्रत्याशी बनाया है। साथ में ये भी बता दें, 5 अक्टूबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन पत्र जमा करने का आज दूसरा दिन है। दरअसल मूलचंद ने पहले सेक्टर 2 अपने कार्यालय पर हवन कराया। यहां से काफिले के रूप में नामांकन पत्र जमा कराने के लिए निकले। उनके साथ केंद्रीय सहकारिता राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर भी मौजूद रहे। हरियाणा में भले ही मुख्यमंत्री नायब सैनी के लिए लाडवा को सुरक्षित सीट माना गया है, लेकिन यह उम्मीद अनुसार रहा आसान नहीं होगी। दरअसल इस बार भी कांग्रेस आपका गठबंधन होने की चर्चाएं हैं, तो वहीं इनेलो ने भी अपने पुराने चेहरे दिग्गज नेता शेर सिंह बडशामी को मैदान में उतारा हुआ है। बता दें, कुरुक्षेत्र की धरा लाडवा में इस बार चुनावी महाभारत बेहद रोचक होने वाली है। अभी तक चुनाव की तैयारियों में जुटे रहे भाजपा, इनेलो, कांग्रेस के कद्दावर नेता अपनी अपनी जीत का दम भरते रहे, तो वहीं टिकट मिलने की भी प्रबल संभावना जताते हुए जनता के बीच उतरते रहे। मगर भाजपा की ओर से मुख्यमंत्री सैनी को मैदान में उतारे जाने के बाद यहां चुनावी समीकरण पूरी तरह से बदल गए हैं। हालांकि मुख्यमंत्री सैनी के यहां से प्रत्याशी बनाए जाने की चर्चाएं काफी दिनों से जारी थी, लेकिन दूसरी पार्टियों के नेताओं को यह महज अटकलें ही लग रही थी। सैनी का बाहुल्य इस क्षेत्र में यहां दूसरा मौका है जहां भाजपा की ओर से इस समाज का प्रत्याशी मैदान में उतारा गया है। इससे पहले साल 2014 के चुनाव में डॉक्टर पवन सैनी ने यहां भाजपा का कमल खिलाया था, जबकि दूसरी बार इसमें वह कामयाब नहीं हो पाए थे।
आज भारतीय पहलवान विनेश फोगाट कांग्रेस में शामिल हो गई हैं। उनके साथ ही पहलवान बजरंग पुनिया ने भी पार्टी का दामन थाम लिया है। आपको बता दें, दोनों कांग्रेस मुख्यालय पहुंचे। इससे पहले विनेश ने रेलवे से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने अपने इस्तीफे में कहा कि वह रेलवे से सदा आभारी रहेंगी। दरअसल बता दें कि विनेश और बजरंग से मुलाकात के बाद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने एक्स पोस्ट पर लिखा, चक दे इंडिया। हरियाणा दुनिया में भारत का रोशन करने वाला हमारा प्रभावशाली चैंपियन, दोनों पर हमें गर्व है। दरअसल दोनों पहलवानों ने राहुल गांधी से मुलाकात की, जिसके बाद से ही दोनों की राजनीति में आने की चर्चाएं तेज हो गई थी। इस मुलाकात के बाद से ही माना जा रहा था विनेश जुलाना और बजरंग पुनिया बादली सीट से चुनाव लड़ सकते हैं या फिर दोनों में से कोई एक पहलवान चुनावी मैदान में आ सकता है। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।